स्वागत है गाइज आपका एक और नए वीडियो में। गाइज आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जब आप अपने YouTube channel को monetization के लिए भेजते हैं तो youtube की team क्या क्या check करती है। You know guys कि ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि youtube पे गाइज 90% लोग जो है बस youtube पे इसलिए आते हैं कि वो भी youtube से कुछ अर्न कर सके, अपने चैनल को मोनेटाइज करवा सकें। गाइज monetization को, अ, जो है इनेबल करवाने के लिए लोग पता नहीं क्या क्या करते हैं। You know guys कि जब आपके चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम पूरा हो जाता है तभी जो है youtube जो है आपके चैनल को मोनेटाइज करती है। जब नए नए क्रिएटर youtube के साथ जुड़ते हैं तो स्टार्टिंग में उनको इतना नहीं पता रहता है कि youtube जो है कि कुछ गाइडलाइंस होती है उसको फॉलो करके ही जब आप आगे बढ़ोगे, आप क्राइटेरिया पूरा करोगे तभी आपका जो है youtube channel monetize किया जाएगा। तो स्टार्टिंग में इतना नहीं पता रहता, आप एक साल, दो साल, छः महीने ठीक है मेहनत करके ये क्राइटेरिया पूरा करते हो और जब monetization के लिए भे-, भेजते हो अपने चैनल को तो जो है, अ, youtube जो है monetization को रिजेक्ट कर देता है कुछ रीजंस की वजह से। यही गाइस मैं यहाँ पर रीजंस बताऊंगा कि youtube की team जो है वो क्या-क्या check करती है। अगर आप वो गलती नहीं करते हो गाइस तो आपका जो है चैनल मोनेटाइज कर दिया जाता है। ठीक है, तो चैनल के साथ नए जुड़े हो तो गाइस चैनल को SUBSCRIBE कर देना आगे youtube से रिलेटेड ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गाइस आपको क्या करना होगा कि आपको अपना जो है चैनल क्रोम ब्राउजर पे ओपन करने कर लेना होगा और सीधे आपको monetization के सेक्शन पे चले जाना है, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पे गाइस यहाँ पे लिखा है कि जब आपके 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम गाइस कंप्लीट हो जाएगा तभी आपका जो है चैनल मोनेटाइज किया जाएगा। तो फिलहाल गाइस आपको यहाँ पे क्या लिखना है, देखिए यहाँ पे लिखा है youtube monetization policy, ठीक है, इस पे गाइस आपको क्लिक करना है। ठीक है, then guys आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुलेगा, हेल्प सेंटर और कम्युनिटी, यहाँ पे लिखा है youtube channel monetization policy. ठीक है, तो आपको थोड़ा सा नीचे आना है गाइस, और नीचे गाइस आओगे आप तो यहाँ पे गाइस आप लोग देख सकते हो लिखा है what we check when we review your channel. ठीक है, यहाँ पे लिखा है our reviewers check content the best represent your channel against our policy since our reviewers can not check every video. मतलब सारी वीडियो आपकी नहीं चेक की जाएगी, that may focus your channel, ज़्यादा से ज़्यादा आपके चैनल पे फोकस किया जाएगा कि आपका चैनल कैसा है। ठीक है, तो सबसे पहला पॉइंट गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मेन थीम लिखा है। मेन थीम मतलब आपका जो है चैनल जो है वह किस बेस पे है, मतलब किस थीम पे है। बहुत सारे लोगों का गाइस चैनल ऐसा होता है कि कभी कॉमेडी वीडियोस अपलोड करने लगेंगे, कभी व्लॉग वीडियो अपलोड करने लगेंगे, कभी टेक वीडियो अपलोड करने लगेंगे, मतलब उनके जो है चैनल का कोई थीम ही नहीं रहता है। तो इस तरीके के जो चैनल होगा वो monetization के लिए मतलब रिजेक्ट कर दिया जाएगा, मोनेटाइज नहीं किया जाएगा। तो आप जो है कोई एक थीम पकड़िए, अगर आप व्लॉग करते हैं तो व्लॉग ही करते रहिए, अगर आप टेक करते हैं तो टेक ही करते रहिए, मतलब मिक्स कंटेंट आपको नहीं बनाना है। ठीक है, ये पहला पॉइंट हो गया।
दूसरा पॉइंट गाइस यहाँ पे बताया गया कि मोस्ट व्यूज़ वीडियो, जिस पे सबसे ज़्यादा व्यूज़ आए हैं वो आपकी वीडियो को चेक किया जाएगा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि आप जो आपकी वीडियो वायरल हुई, जो सबसे ज़्यादा व्यूज़ आए हैं वो कहीं गलत तरीके से आप तो व्यूज़ तो नहीं लेके आए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना होगा कि आप गलत तरीके से कोई भी वीडियो जो है, अ, व्यूज़ नहीं लेके आना है, ठीक है। इस बात, अ, जो इस पॉइंट से आपको बचना है। न्यूएस्ट वीडियो, न्यूएस्ट यानी नए नए वीडियो जो आप अपलोड करोगे स्टार्टिंग में तो वो भी आपका वीडियो चेक किया जाएगा। ऐसा होता है ना कि आप पुरानी वीडियो कुछ और अपलोड कर रहे थे, ठीक है, और नई वीडियो कुछ और अपलोड करने लगे, और नई वीडियो जो गाइस अगर अपलोड कर रहे हैं और उस पर वॉच टाइम आ गया तो वो भी आपका चेक किया जाएगा। ऐसा तो नहीं कि मतलब क्या होता है कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जैसे उनका टेक चैनल है, ठीक है, या व्लॉग चैनल है, ठीक है, अभी कोई ट्रेंडिंग टॉपिक चल रहा है तो उस पर ही बहुत सारे वीडियोस अपलोड कर दिए, ठीक है, उससे वॉच टाइम आ गया। तो ऐसा नहीं आपको करना है, दो चार वीडियो आपको टेक से ही रिलेटेड या व्लॉग से ही रिलेटेड जो भी आपका चला उस तरीके के आपको वीडियोस को अपलोड करना होगा, ठीक है। इस बात का गाइज आपको ध्यान रखना होगा। तो गाइज आपको biggest promotion of watch time, मतलब आपको कोई ऐसी वीडियो प्रमोट नहीं करना है जिससे वो यूट्यूब के क्रा-, मतलब पॉलिसीज के अगेंस्ट हो, ठीक है। कोई भी आप अगर वीडियो गलत तरीके से प्रमोट करवाते हैं, उससे अगर वॉच टाइम आपके वीडियो पे आ जाता है तो आपका जो है, अ, चैनल का जो monetization है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। और वीडियो मेटा डेटा नेक्स्ट पॉइंट है गाइस, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Video meta data including titles, thumbnail and descriptions, इसको समझते हैं। देखिए आपको क्या करना है कि मेटा डेटा मतलब क्या होता है कि टाइटल, सबसे पहले यहाँ पर देखिए टाइटल लिखा है, तो टाइटल में गाइस क्या होता है कि बहुत से क्रिएटर क्या करते हैं कि किसी मान लीजिए कोई एक सिमिलर वीडियो बना रहे हैं तो किसी, जैसे यूट्यूब पे सर्च करेंगे और जो ऊप-, सबसे ऊपर जो टाइटल आता है उसका सेम सेम टाइटल गाइस वो अपने वीडियो में लगा लेते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या होता है कि अगर एक दो वीडियो में अगर आप लगा लेते हो तो उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन आप बार-बार यही काम कर रहे हो, हर वीडियो में गाइस आप यही काम कर रहे हो तो आपका जो है monetization रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो टाइटल गाइस आपको अपने सोच समझ के अच्छे से लगाना होगा, सेम टाइटल किसी की कॉप-, जो है कॉपी नहीं करनी है। थंबनेल में गाइस आपको क्या करना है कि बहुत सारे क्रिएटर क्या करते हैं कि थंबनेल जो क्लिकबेट थंबनेल बनाते हैं कि मतलब वीडियो में कुछ और होता है, थंबनेल में कुछ और लगाते हैं, ठीक है। तो YouTube की टीम गाइज ये भी चेक करती है कि आपका जो थंबनेल कैसा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि थंबनेल में कुछ और है और वीडियो में आपने कुछ और बताया है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको नहीं करनी है कि जो आपने वीडियो में बताया है उसी से रिलेटेड आपका थंबनेल होना चाहिए। थोड़ा बहुत क्लिकबेट चल जाएगा लेकिन थंबनेल में जो है वो वीडियो में होना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना होगा। बात करते हैं डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन में क्या करते हैं कि वीडियो में कुछ और होता है और डिस्क्रिप्शन में पूरा भर देते हैं, बहुत ही ज़्यादा मैटर भर देते हैं, वो भी आपको नहीं करना है, ठीक है। जो भी आपने वीडियो में बताया है आपको डिस्क्रिप्शन में वो सब बताना होगा, ठीक है। बहुत सारे लोग वीडियो वायरल करवाने के लिए मतलब कुछ गलत तरीका, गलत मेटा डेटा भर देते हैं, किसी दूसरे का डिस्क्रिप्शन कॉपी करके अपनी वीडियो में सेम सेम भर देते हैं, फिल कर देते हैं, वो चीज़ आपको नहीं करना है। इन तीन टाइटल और थंबनेल और डिस्क्रिप्शन से आपको गाइस बचना है, ठीक है।
ये काम जो है आपको करना, मतलब इन काम से आपको बचना होगा, क्योंकि youtube की team गाइस जब आप भेजोगे तो यही सारा कुछ चेक करती है और जो नए क्रिएटर होते हैं स्टार्टिंग में इतना नहीं पता रहता है। तो I hope guys आप लोग मेरे वीडियो के थ्रू जान गए होंगे और जो भी अभी से आप अगर भी ये गलती कर रहे हो तो करना छोड़ दो, क्योंकि गाइस you know guys की monetization करवाने के लिए बहुत मेहनत लगती है और जब आप इस क्राइटेरिया को पूरा कर लेते हैं फिर आपका जब monetization रिजेक्ट हो जाता है तो बहुत ही ज़्यादा दुख होता है, यार इतना मेहनत किया और monetization रिजेक्ट हो गया और फिर आप डिमोटिवेट के अपना चैनल छोड़ के चले जाते हो। ठीक है, तो आपको स्टार्टिंग से ही अवेयर रहना है, अच्छे तरीके से आपको वीडियोस बनाना है और हो सके तो गाइस आप फेस वैल्यू वीडियो बनाएं, ठीक है, जैसे मैं बना रहा हूँ इस तरीके से आप वीडियो बनाएं और अपना जो है एक नीच, इस चैनल का जो नीच सेलेक्ट कर लीजिए कि हाँ मैं जो है टेक वीडियो बनाऊंगा या कॉमेडी बनाऊंगा या कुछ जो भी आप क्राइटेरिया, जो भी कैटेगरी का आप चैनल रखते हैं वो आपको सेलेक्ट करना होगा। ठीक है, तो I hope guys आप लोगों को ये सारा कुछ समझ में आ गया होगा। गाइस कुछ भी डाउट हो या कुछ पूछना हो तो कमेंट में ज़रूर बताना, मैं उसका रिप्लाई करूंगा। और एक अच्छा सा कमेंट गाइस कीजिए, मैं किसी एक बंदे का जो है कमेंट पिन कर दूंगा। तो कैसा लगा इस वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए गाइस आज के इस वीडियो को इतने रखते हैं, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना। जय हिंद, जय भारत।